PixelPlusUI का एक लेटेस्ट अपडेट हमारे Mi 11x device के लिए आ चुका है और आज के इस वीडियो में मैं आपको इससे रिलेटेड पूरा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं कि क्या कुछ नया देखने को मिलता है, क्या है बग इसके और साथ साथ परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है। ये एक फर्स्ट अपडेट है मेरे चैनल पे Mi 11x का PixelPlusUI से रिलेटेड। तो यहाँ पे पूरा डिटेल के साथ ये वीडियो आपको मिलने वाला है। नेक्स्ट टाइम कोई भी अपडेट आएगा तो सिर्फ जो नए फीचर्स रहेंगे उसे ही मैं कवर करने वाला हूँ। तो आज का वीडियो आप पूरा लास्ट तक वॉच करना और इससे रिलेटेड आपको सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगा। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और चेकआउट करते हैं कि कितना पावरफुल निकल के आता है ये PixelPlusUI हमारे Mi 11x device के लिए। सबसे पहले आप देख पाए कि इसका ऑलवेज ऑन पे आपको बड़े फॉन्ट के साथ क्लॉक देखने को मिलता है, जो कि एंड्रॉयड 12 में हमें नज़र आता है और ये काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल सा लुक देता है जब आप इसे ऑलवेज ऑन और यहाँ पे बिग फॉन्ट को यूज करोगे, जो कि एंड्रॉयड 12 का है। और यहाँ पे जो फिंगरप्रिंट है ये भी अच्छे से काम करता है। गूगल का डायलर हमें देखने को मिलता है और आप देखोगे कि वो वाईफाई का साइन हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो ये भी हमारे अच्छे से काम करता हुआ नज़र आता है। तो इसमें भी आपको कोई दिक्कत नहीं आएगा। जियो का कॉलिंग यहाँ पर आपको परफेक्ट वर्किंग देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आते हैं तो आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, रीडिंग मोड का, गेमिंग मोड, USB, थर्डिंग वगैरह, और यहाँ पे NFC का भी ऑप्शन मिलता है। लेकिन यहाँ पे आपको NFC उन्हीं डिवाइस में देखने को मिलेगा जिन्हें ऑफिशियल प्रोवाइड किया गया था, जैसे कि पोको का F3 global है तो इंडिया में तो ये है नहीं। डार्क मोड यहाँ पे काफ़ी अच्छे तरीके से दिखाई देता है, बट आपको जो यूज करना है वो आप यहाँ पे यूज कर सकते हो और डेटा सेवर का भी ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगर हम आते हैं अबाउट के ऊपर तो यहाँ पे रेडियो का इन्फो आपको देखने को मिलता है, जो कि आप बदलाव ला सकते हो। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा इसका इमरजेंसी इन्फो, जहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन सेट कर सकते हो मेडिकल हेल्प और इमरजेंसी से रिलेटेड, जो कि इमरजेंसी के टाइम पे आपके काम आने वाला है। एंड्रॉयड वर्जन के ऊपर टैप करें तो यहाँ पे आपको दिखाएगा देगा 3.7 और ये थोड़ा डिले होकर वीडियो आ रहा है क्योंकि मैं MIUI 13 से रिलेटेड एक जो रोम आता है MIUI VN उसका रिव्यू कर रहा था, यानी चेक कर रहा था उसके पहले EU का, जिसकी वजह से ये थोड़ा डिले हो चुका है। लेकिन अब जो भी आएगा अपडेट आपको क्विक प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। और ये आपको एंड्रॉयड 11 पे मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है डिवाइस नेम Poco F3, क्योंकि ये सारे डिवाइस एक ही हैं, बस अलग अलग नेम देखने को मिलता है। मेंटेनर का आपको यहाँ पे नेम देखने को मिल जाएगा। और जुलाई 5 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच, जून 1 का गूगल सिस्टम है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है क्वांटिंग का कर्नल और यहाँ पे 16 का इसका बिल्ड डेट देखने को मिलता है। सिलिनेक्स आपको यहाँ पे इन्फोर्सिंग देखने को मिलेगा, जो कि सिक्योरिटी के मामले में थोड़ा बेटर माना जाता है, तो ये आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। सिस्टम के अंदर आपको सिस्टम अपडेटर देखने को मिलता है, जो कि नेक्स्ट टाइम OTA update में भी शो करेगा। लेकिन अब इसका जो फ्लैशिंग मेथड है वो इतना ज़्यादा ईजी नहीं है, तो OTA का कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। यहाँ पे आपको है जो देखने को मिल जाता है कैमरे का ऑप्शन, सिस्टम नेप बार, जहाँ पे आपको हैप्टिक कस्टमाइजेशन वगैरह देखने को मिलता है, थोड़ा ज़्यादा नहीं है लेकिन ओवरऑल ओके है। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा रिंगिंग का ऑप्शन, स्क्रीनशॉट का, पावर मेनू में आप है जो डिवाइस कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पे अडेप्टिव प्लेबैक, क्विक टॉर्च और यहाँ पे प्लेबैक कंट्रोल का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो हैप्टिक फीडबैक है ना, ये काफ़ी ज़्यादा बेटर सा फील देता है इस डिवाइस के ऊपर, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा है। यहाँ पे फेस अनलॉकिंग आपको वर्किंग देखने को मिलता है, जिसमें मुझे कोई भी इशू नहीं लगा। और यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी मुझे वर्किंग देखने को मिला है, लेकिन सम टाइम ऐसा फील होता है कि फिंगरप्रिंट थोड़ा सा और बेटर होना चाहिए था। बट अभी आप देख पा रहे हो कि अच्छे से काम कर रहा है, बट सम टाइम मुझे फील हुआ है कि थोड़ा सा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है फिंगरप्रिंट के अंदर। और यहाँ पे आपको ऐप्स लॉक भी देखने को मिलेगा, क्विक अनलॉक और स्क्रैम्बल लेआउट वगैरह भी देखने को मिलता है, जो कि अच्छे से काम करता है। अगर हम आते हैं इसके एक्सेसिबिलिटी के अंदर, तो यहाँ पे आप है जो वाइब्रेट पैटर्न वगैरह को चेंज कर सकते हो और यहाँ पे जो हैप्टिक फीडबैक वगैरह है ना, उसे भी आप कंट्रोल कर पाओगे अपने कॉलिंग के लिए, नोटिफिकेशंस के लिए और टच वगैरह के लिए। और बाकी एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन तो आपको पता ही है, जो कि मैक्सिमम रोम में सिमिलर ही हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे जो स्टोरेज है, इसका जो लेआउट है ये हल्का चेंज मुझे देखने को मिला है, जो कि पहले बाकी डिवाइस मैंने चेक किया वहाँ डिफरेंट रहता था। साउंड के प्रोफाइल में यहाँ पे क्लियर स्पीकर का ऑप्शन मिलता है, लेकिन साउंड का जो डॉल्बी वाला फीचर्स है ना, वो यहाँ पे अभी देखने को नहीं मिला है इसके अंदर, वो शायद आगे आ जाएगा बाद में। यहाँ पे डार्क मोड है, लेकिन मुझे यहाँ पे एक कमी लगा है कि देख सकते हो आप, जैसे मैंने डार्क मोड को इनेबल किया, सेटिंग बाहर की ओर आ गया और डार्क मोड भी अप्लाई हो गया है। और यहाँ पे थोड़ा बहुत आपको ऑड टाइप का दिखाई दे रहा होगा। तो ये एक छोटा सा बग मुझे लगा है डार्क मोड से रिलेटेड। और दोबारा मैं अगर इसे ऑफ करूँगा तो यहाँ पे फोर्स क्लोज आ जाता है और यहाँ पे डार्क मोड ऑफ हो जाता है। तो डार्क मोड से रिलेटेड मुझे यहाँ पे थोड़ा सा इशू लगा है, जो कि उम्मीद करते हैं नेक्स्ट अपडेट में फिक्स हो जाएगा। स्टेटस बार में ट्यूनर का ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे कई सारे ऑप्शन को आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। लाइव डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे कलर प्रोफाइल्स वगैरह दिए गया है, पिक्चर्स वगैरह का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो। Time out, rotation, colour boost जो कि काम कर रहा है। यहाँ पे आपको लॉक से रिलेटेड ऑप्शन मिल जाएगा, म्यूजिक विजुअलाइजर, कवर आर्ट और यहाँ पे ऑलवेज ऑन और डबल टैप वगैरह, जो कि मुझे वर्किंग देखने को मिला है। तो अगर आप इसे ऑफ रखते हो और डबल टैप करोगे तो आपको वर्किंग देखने को मिलेगा, लेकिन सम टाइम वन टाइम में ये काम नहीं करता। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत मुझे लगा है। बाकी इसके बारे में तो आपको पता ही है, ऑलवेज ऑन वगैरह। और यहाँ पे आपको रिफ्रेश रेट जो कि 120 और 60 है, बट इसे मैं जब भी सिलेक्ट करता हूँ ये अनसेलेक्टेड शो होता है, जैसा कि अभी दिखाई दे रहा था। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा फिक्स की ज़रूरत है। और डबल टैप टू बैकअप यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो डिस्प्ले के अंदर थोड़ी सी इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, कई सारे सेटिंग्स है जो कभी कभी दिक्कत करते हैं। बैटरी के मामले में मैं कहूँगा भाई बैटरी अभी उतना अच्छा मुझे नहीं लगा है, थोड़ा ज़्यादा ड्रॉप हो रहा है नॉर्मल बेसिक यूजेज के ऊपर, जो कि भाई यहाँ पे इंप्रूव होने की ज़रूरत है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको स्मार्ट कट ऑफ देखने को मिल जाता है, जो कि चार्जिंग से रिलेटेड काम आता है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है टर्मिनल प्रोफाइल, और इसका जो लुक है ना, ये भाई ऑक्सीजन ओएस जैसा दिखाई दे रहा है। पिक्सल का एक्स्ट्रा कस्टमाइजेशन, जो कि ये पिक्सल का जो जितने भी डेवलपर्स के डिटेल्स वगैरह थे वो सबसे लास्ट में देखने को मिलते थे, अब ये फर्स्ट में आ चुका है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा double tap sleep, brightness, 4G और बैटरी इंडक्टर वगैरह, जहाँ पे बैटरी से रिलेटेड कस्टमाइजेशन आप कर सकते हो। क्विक सेटिंग में रो एंड कॉलम देखने को मिलता है, टाइल्स आप इनेबल कर सकते हो, और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है एंड्रॉयड 12, ऑक्सीजन 11, एसेंट और डिफ़ॉल्ट वगैरह। तो जो भी आपको रखना है वो आप यहाँ पे बदल सकते हो। और नेटवर्क ट्रैफिक भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से जो भी आपको QS रखना है वो आप यहाँ पे सेट कर पाओगे और अच्छे तरीके से काम करता है। Double tap to sleep, fingerprint notification, status bar, lock animation और यहाँ पे आपको स्वाइप बटन और साथ साथ कनेक्टिंग, डिस्कनेक्टिंग और वेटिंग पे वाइब्रेट का ऑप्शन। यहाँ पे आप वॉल्यूम पैनल को कंट्रोल कर सकते हो अपने मर्जी के साथ, जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे सेट कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पे पावर मेनू में एडवांस, बूट और लॉकडाउन का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से काम करता है। और गेमिंग मोड भी मुझे यहाँ पे वर्किंग लगा है, जिसमें कोई खास दिक्कत नहीं आया। और यहाँ पे इसेंशियल ओनली मोड और टाइम आउट वगैरह भी ऑप्शन देखने को मिलेगा हैंड्स अप के अंदर। इसमें जो भी कस्टमाइजेशन है काफ़ी अच्छे खासे मिलते हैं। हॉट स्पॉट, वाईफाई, ब्लूटूथ वगैरह अच्छे से वर्किंग है, इनमें मुझे कोई दिक्कत नहीं आया है और ये अच्छे तरीके से काम करते हैं। रही बात फीचर्स के अलावा परफॉर्मेंस इस रोम की कैसी है, तो चलिए उसके ऊपर एक नज़र डालते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे जो प्ले स्टोर है ये सर्टिफाइड देखने को मिलने वाला है, तो रूट करने की जरूरत नहीं है अगर आप नॉन रूट यूजर्स हो तो। साथ ही साथ यहाँ पे L1 का सपोर्ट आपको मिल जाएगा, तो आप यहाँ पे अमेजन प्राइम, नेटफ्लिक्स यूज कर पाओगे, दिक्कत नहीं आने वाला। और ये है AnTuTu का स्कोर, अगर चाइना स्टेबल से कंपेयर करें इसका तो यहाँ पे काफ़ी कम है, क्योंकि वहाँ पे 67 का था, यहाँ पे 60 का स्कोर है। और इसने 3.2% है जो हीटिंग गेन किया है और 1% का बैटरी ड्रॉप, जो कि यहाँ पे काफ़ी सही लगा, बट नॉर्मल यूजेज पे जो बैटरी थोड़ा ज़्यादा ड्रॉप मुझे लगा है, ऐसा फील हुआ। तो यहाँ पे ये कस्टम में थोड़ा डिफरेंट रहता है और MIUI का थोड़ा डिफरेंट रहता है, बट जो यूजर एक्सपीरियंस मुझे निकल के आया ना इस रोम को यूज करते हुए वो काफ़ी अच्छा रहा है अगर बग्स को इग्नोर करें तो। साथ साथ यहाँ पे सिंगल कोर और मल्टी कोर आप देख सकते हो किस तरीके से दिखाई देता है, जिसमें मल्टी मुझे थोड़ा सा डाउन लगा है MIUI से कंपेयर करें तो, क्योंकि कस्टम का थोड़ा अलग सिस्टम चलता है। और यहाँ पे ये है इसका CPU throttle जो कि 79 देखने को मिला है, तो ये भी थोड़ा सा मुझे वीक लगा है, थोड़ा और बेटर होता है करीब 84 के आसपास तो थोड़ा बेटर मान सकते थे। तो अब ओवरऑल ये फर्स्ट अपडेट है, तो जितना कुछ भी ये प्रोवाइड कर रहा है मुझे काफ़ी सही लगा और इसमें मुझे कोई दिक्कत नहीं आया। बाकी जो मैंने आपको इशूज बताया है उसे आपको है जो फेस करना पड़ेगा अगर आप इसे यूज करते हो तो। और कॉलिंग से रिलेटेड मुझे कोई शिकायत नहीं है, और जो ऐप्स रिस्पॉन्स है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा है, इससे रिलेटेड मुझे कोई भी इशू नहीं आया। और इसके जो क्लॉक है ऑलवेज ऑन से रिलेटेड वो भी काफ़ी अच्छे खासे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा खासा लुक देखने को मिलेगा और जो भी क्लॉक्स आप यहाँ पे सेट करना चाहते हो आप यहाँ पे कर सकते हो, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो यहाँ पे सेट करना है, अप्लाई करना है, आपको काफ़ी बेहतरीन बेहतरीन लुक्स देखने को मिल जाएगा। रही बात इसका डिफॉल्ट कैमरा, तो अभी तक मैंने चेक भी नहीं किया है ढंग से, तो नॉर्मल सा ही कैमरा देखने को मिलेगा, बट आपको GCam ही यूज करना पड़ेगा क्योंकि GCam से बेटर कैमरा तो इसमें डिफ़ॉल्ट अभी तक मिला नहीं है और शायद आगे मिले या नहीं पता नहीं। और यहाँ पे आपको एक डिफरेंट म्यूजिक प्लेयर देखने को मिलता है जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, रेट्रो है I think. और यहाँ पे इसका खुद का वॉलपेपर और रिकॉर्डर वगैरह देखने को मिल जाएगा और स्क्रीन रिकॉर्डिंग वगैरह, जो कि ओवरऑल अच्छे से काम कर जाता है, दिक्कत नहीं आता। रही बात इसे फ्लैश कैसे करना है, तो यहाँ पे मैं आपको फ्लैशिंग ओवरऑल बता देता हूँ किस टाइप से वर्किंग है।
लेकिन एक डेडिकेटेड वीडियो मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ, क्योंकि बहुत सारे यूजर्स प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं कि इसे फ्लैश कैसे करना है, फ्लैशिंग ढंग से नहीं हो पा रहा है, बार बार एरर आ रहा है या फिर रिबूट हो जाता है। तो मैं एक डेडिकेटेड वीडियो दूंगा कस्टम रोम फ्लैशिंग का। बस चैनल को सब्सक्राइब करें और उस वीडियो का वेट करें। रही बात इसे फ्लैश कैसे करना है, तो हमें स्विच करना पड़ेगा TWRP की ओर। अगर आपने कोई भी EU या कोई मोडेड रोम यूज कर रखा है, VN वगैरह, तो सबसे पहले आपको स्टॉक MIUI flash करना होगा। अगर Poco F3 है तो उसका ऑफिशियल, इंडियन है तो उसका ऑफिशियल, बस ऑफिशियल MIUI होना चाहिए जो कि आपने फास्ट बूट के मेथड से फ्लैश किया होगा। उसके बाद आपको TWRP डालना है अपने फ़ोन के अंदर, और यहाँ पे अगर पासवर्ड आता है तो जो लॉक स्क्रीन है वो आपको डाल के ओके पे टैप कर देना है। इसके बाद आपका इंटरनल शो होने लग जाएगा और ये वन टाइम ही आपके कंप्यूटर से कनेक्ट होगा ताकि आप फाइल ट्रांसफ़र कर पाओ। अगर कोई दिक्कत आता है तो फिर डिस्कनेक्ट हो जाएगा और दोबारा कनेक्ट करने के लिए आपको दोबारा फास्ट बूट करके MIUI flash करना पड़ेगा, तो थोड़ा ध्यान से आपको करना है, ठीक है। उसके बाद आपको वाइप पे जाना है, एडवांस वाइप जाना है, यहाँ पे डालविक और जो डेटा है बस इन्हीं दो ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, बाकी जितने भी एक्स्ट्रा ऑप्शन है उनको सिलेक्ट नहीं करना और आपको वाइप कर देना है। कंप्लीट वाइप होते ही होम पे जाना है, इंस्टॉल पे जाना है और ये जो फाइल है जो कि आप देख रहे हो PixelPlusUI 3.7, इसे सेलेक्ट करना है और ये दोनों ऑप्शन सिलेक्टेड होने चाहिए, इनमें आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। अब यहाँ पे स्वाइप कर देना है। जैसे ही कंप्लीट फ्लैश होता है आप देखोगे यहाँ पे दो एरर देखने को मिल रहा है, अनपैकिंग बूट का और यहाँ पे फिर से जो पार्टीशन डिटेल उसके बाद एरर देखने को मिल रहा है। तो ये अगर ऐसा सेम एरर आपको देखने को मिलता है तो इसे आप इग्नोर करना और बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे स्टेप 1 और स्टेप 2 करके इसे फ्लैश हुआ है। उसके बाद क्या करना है, आपको होम पे आना है, रिबूट और यहाँ पे एक बार आपको फिर से रिकवरी करना है। जैसे आपका दोबारा TWRP पे ओपन होता है, वाइप पे जाना है, फॉर्मेट पे जाना है, यस टाइप करके आपको फॉर्मेट करना है और इंटरनल में जो कुछ भी है सब कुछ आपका जो डिलीट हो जाएगा। और फॉर्मेट के टाइम पे आपको एरर देखने को मिल सकता है, जैसा कि यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो अगर एरर आता है तो आपको इग्नोर करते हुए डायरेक्ट रिबूट कर देना है और कुछ ही सेकंड के अंदर आपको अपने कस्टम रोम का बूट मेनू देखने को मिल जाएगा। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन या डाउट रहता है, प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट करना, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो जल्दी आपको प्रोवाइड करूंगा और सारे डाउट्स आपके क्लियर कर दूंगा कि किस तरीके से आप कस्टम रोम अपने Mi 11x के अंदर TWRP की हेल्प से फ्लैश कर पाओगे। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।